Hello dear student, welcome to Gurukul CLASSES. मैं धर्मेंद्र गोस्वामी। जैसा पता है कि हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं आपके हिस्ट्री से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज को। याद रखिएगा बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन रखे जा रहे हैं और यहाँ जो भी हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं यहाँ चैप्टर वाइज डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए कोई भी क्वेश्चन आपसे बचने वाला नहीं है। अगर आपने पूरी वीडियो जितनी भी यहाँ जो भी पार्ट्स आएंगे अगर सभी पार्ट्स को अच्छे से आपने देख लिया तो शायद ही कोई क्वेश्चन आपका स्किप हो पाएगा, इसलिए बहुत ही ध्यान से एक एक वीडियो को चैप्टर वाइज देखते हुए हम सब चलेंगे। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, यहाँ एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि देखिए पहला क्वेश्चन क्या है कि हड़प्पा सभ्यता के पश्चात भारतीय उपमहाद्वीप पर किस प्रकार के परिवर्तन हुए थे? तो याद रखिएगा हड़प्पा सभ्यता के पश्चात भारतीय उपमहाद्वीप पे जो परिवर्तन हुए थे वो आरंभिक राज्यों का उदय भी हुआ था, नगरी उद्भव भी हुआ था और वर्गों का उदय भी हुआ था। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो डी होगा हम डी नंबर पर राइट आंसर कर देंगे। याद रखिएगा हड़प्पा सभ्यता के पश्चात भारतीय उपमहाद्वीप में जो परिवर्तन हुए थे आरंभिक राज्यों का उदय भी हुआ था, नगरी का उद्भव भी हुआ था और वर्गों का उदय भी हुआ था, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है कि भारतीय उपमहाद्वीप पर लोहे की खोज कब हुई थी? तो याद रखिएगा भारतीय उपमहाद्वीप पर लोहे की जो खोज हुई थी वो छठी शताब्दी ईसा पूर्व हुई थी। छठी शताब्दी ईसा पूर्व ऑप्शन नंबर आया है ए में, तो हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मगध का संबंध किन राजाओं से था? तो याद रखिएगा यहाँ सॉरी यहाँ कह रहा है कि मगध का मगध का संबंध किन राजाओं से था, तो मगध में कौन कौन राजा हुए हैं ये पूछा जा रहा है। तो याद रखिएगा मगध का संबंध जो था वो बिंबिसार से भी था, अजातशत्रु से भी था और महापद्मनंद से भी था। ये सभी मगध राज से संबंधित हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो डी होगा ये राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है मगध का जो संबंध था वो बिंबिसार, अजातशत्रु, महापद्मनंद सभी से था। ठीक, फिर आ जाएंगे हमारा देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि मौर्य प्रशासन में उच्च अधिकारियों को क्या कहा जाता था? तो याद रखिएगा मौर्य प्रशासन में उच्च जो अधिकारी होते थे उनको तीर्थ कहा जाता था। और तीर्थ देखिए ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा यहाँ बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि मौर्य प्रशासन में उच्च अधिकारियों को तीर्थ कहा जाता था। ठीक, फिर आ जाएंगे देखिए हमारा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि मौर्यकालीन नगर प्रशासन व्यवस्था में किस समिति का कार्य तैयार वस्तु देखभाल करना था? फिर से देख लीजिए, कार्य कह रहा है कि क्वेश्चन कह रहा है कि मौर्यकालीन नगर प्रशासन व्यवस्था में किस समिति का कार्य कार्य जो था तैयार वस्तु की देखभाल करना होता था। तो याद रखिएगा मौर्य नगर जो न, मौर्यकालीन जो नगर प्रशासन व्यवस्था था उसमें जिस समिति का कार्य तैयार वस्तुओं की देखभाल करना होता था वो थी पांचवी समिति। और पांचवी समिति देखिए ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि मौर्यकालीन नगर प्रशासन व्यवस्था में पांचवी जो जो पांचवी जो समिति थी उसका कार्य तैयार वस्तुओं की देखभाल करना होता था। ठीक, फिर आ जाएंगे हमारा देखिएगा सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मौर्य देखिए कह रहा है कि अशोक, अशोक के सारनाथ स्तंभ में कितने शेर बन, बनाए गए थे? तो याद रखिएगा अशोक के सारनाथ स्तंभ में जो शेरों की जो संख्या है, जो टोटल है, वो याद रखिएगा वो है चार शेर बनाए गए थे। और चार देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अशोक के सारनाथ स्तंभ में चार शेर बनाए गए थे। ठीक, फिर देखिए आ जाएंगे सेवन नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि दक्षिण भारत के तमिलकम क्षेत्र में कौन शामिल नहीं था? तो जो आया है दक्षिण भारत के तमिलकम क्षेत्र में कौन शामिल नहीं था, तो जानते रहिएगा दक्षिण भारत के तमिलकम में जो जो शामिल नहीं था वो था प्रतिहार। और प्रतिहार देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि दक्षिण भारत के तमिलकम क्षेत्र में प्रतिहार जो था वो शामिल नहीं था। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा एट्थ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तमिल साहित्य में कौन से जमींदार सम्मिलित हैं? तो जो तमिल साहित्य में है उसमें कौन से जमींदार सम्मिलित हैं? तो याद रखिएगा तमिल साहित्य में जो जमींदार सम्मिलित हैं वो हैं ये सभी, कौन कौन? बेलालर भी हैं, उल्वर भी हैं और अड़िमई भी हैं। ठीक, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो डी होगा, डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि तमिल साहित्य में जो जमींदार सम्मिलित हैं वो कौन है? बेलालर भी हैं, उल्वर भी है और अड़िमई भी है। ठीक, फिर आ जाएंगे हमारा देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि व्यापारिक नगरों में, व्यापारिक नगरों में व्यापारियों को क्या कहा जाता था? तो व्यापारिक नगरों में व्यापारियों को उस समय क्या कहा जाता था? तो याद रखिए व्यापारिक नगरों में व्यापारियों को श्रेणी कहा जाता था। और श्रेणी लिखा है ऑप्शन नंबर हमारा सी में, तो हमारा यहाँ सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिए कि जितनी भी ये क्वेश्चन है सब हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड सब क्वेश्चन है। तो यहाँ जो पूछा गया है कि व्यापारी नगरों में व्यापारियों को क्या कहा जाता था, इसका मतलब हड़प्पा कालीन की बात चल रही है। तो हड़प्पा कालीन में नगर, जो, जो व्यापारिक जो थे उनको नगरों में व्यापारियों को क्या कहा जाता था? श्रेणी कहा जाता था। ठीक, फिर आ जाएंगे देखिए हमारा क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन, सोने के सिक्के किन शासकों के द्वारा शुरू किए गए थे? तो सोने के जो सिक्के शुरू किए गए थे वो कुषाण शासकों के द्वारा किए गए थे। कुषाण देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सोने के सिक्के का जो, जो प्रचलन जो शुरू किया गया था कुषाण शासकों के द्वारा किया गया था। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा इलेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो याद रखिएगा नंद वंश का जो अंतिम शासक था वो था महापद्मनंद। और महापद्मनंद देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि नंद वंश का अंतिम शासक जो था वो महापद्मनंद था। फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेल्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में, निम्न में से कौन सी प्रारंभिक राज्यों की विशेषताएं हैं? तो जो निम्न ये सारी बातें बताई गई हैं इनमें से प्रारंभिक राज्यों की कौन सी विशेषताएं हैं हमें ये बताना है। तो आपको याद रखना है कि हड़प्पा कालीन जो राज्यों की विशेषताएं थी, उन राज्यों की विशेषताएं क्या थी कि इनमें कुछ राज्य जो थे ना वो गणराज्य हुआ करते थे। जो कुछ राज्य गणराज्य थे यही उसकी विशेषता थी। इसलिए ऑप्शन नंबर जो हमारा ए आया है हम ए नंबर को क्लिक कर देंगे। याद रखना है कि हड़प्पा कालीन जो प्रारंभिक राज्यों की जो विशेषता थी, क्या विशेषता थी, उसके कुछ राज्य जो थे वो गणराज्य थे। ठीक, फिर आ जाएंगे देखिए हमारा थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से, निम्न में से कौन सा कारण मगध के शक्तिशाली होने का प्रमुख कारण था? तो जो निम्न जो भी यहाँ फोर पॉइंट बताए गए हैं इनमें से कौन सा वो कारण था जिसकी वजह से मगध शक्तिशाली बन गया था? तो हमें वो कारण बताना है। तो देखिए पहला क्या आया है, इस क्षेत्र की भूमि उपजाऊ थी, बिल्कुल सही है। फिर लोहे के आविष्कार ने विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया, ये भी बिल्कुल सही है। और बिंबिसार, अजातशत्रु जैसे शासकों का महत्वपूर्ण योगदान था, ये भी हमारा ऑप्शन क्या है, सही है। ये सभी ऑप्शन सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो डी होगा, हम डी नंबर को क्लिक कर देंगे। आपको याद रखना है कि यहाँ जो हमारा मेन पॉइंट है, यहाँ क्या कह रहा है कि ये पूछा गया था क्वेश्चन कि मगध के शक्तिशाली होने का प्रमुख कारण क्या था। तो ये तीनों ही कारण थे कि मगध की जो भूमि थी वो उपजाऊ थी, पहला कारण ये था। और दूसरा कारण क्या था कि लोहे के आविष्कार ने वहाँ के विकास में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया, क्योंकि जैसे लोहे का विकास हो गया तो कृषि कार्य में भी हल का आविष्कार करना या ऐसे सारी चीज़ों का इन्होंने आविष्कार कर लिया, वो भी इनके डेवलपमेंट में बहुत हेल्प किया। और दूसरी बात क्या थी, वहाँ जो राजा हुए थे जैसे बिंबिसार हो गया, अजातशत्रु हो गया, ऐसे जो महत्वपूर्ण जो शासक थे उन्होंने भी बहुत आगे चल के बहुत डेवलपमेंट किया। तो ये सारी चीज़ों मिलकर जो है मगध के शक्तिशाली होने का कारण बना था, इसलिए उपरोक्त सभी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मौर्य साम्राज्य की कुल कितनी महत्वपूर्ण इकाइयां थी। तो जो मौर्य साम्राज्य थी उसमें टोटल कितनी इकाई, इकाई मतलब कितने पार्ट में उसको डिवाइड किया गया था। तो याद रखिएगा मौर्य साम्राज्य की जो टोटल इकाइयां थी वो टोटल पांच इकाइयां थी, वो पांच इकाइयों में विभक्त था, पांच इकाइयों में बटा हुआ था पूरे राज्य की जो व्यवस्था थी, ठीक। तो आपको याद रखना है कि मौर्य साम्राज्य में कुल कितनी इकाइयां थी, पांच इकाइयां थी, आपको याद रखना है, ठीक। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी एक मौर्य प्रशासन की प्रमुख विशेषता है। तो जो मौर्य प्रशासन था उसकी एक प्रमुख विशेषता कौन सा है। तो प्रमुख विशेषता याद रखिएगा मौर्य की जो थी वो थी कार्यपालिका और न्यायपालिका का समाहित होना, ये जो उसकी मुख्य विशेषता थी। तो आपको याद रखना है कि मौर्य प्रशासन की एक प्रमुख विशेषता क्या थी, उनकी कार्यपालिका जो थी और न्यायपालिका जो थी, ये दोनों का समाहित होना जो था ये उसकी प्रमुख विशेषता थी, आपको याद रखना है, ठीक। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है कि मेगास्थनीज कौन था। तो जो मेगास्थनीज था वो कौन था, तो याद रखिएगा मेगास्थनीज जो था यूनानी राजदूत था, और यूनानी राजदूत की बात ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है मेगास्थनीज जो था यूनानी राजदूत था, ठीक। फिर आ जाएंगे देखिए हमारा अगला क्वेश्चन सेवनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित है। इसका मतलब कि यहाँ फोर देखिए, देखिए एक तरफ क्या दिया है, ये नाम दिया गया है, उसके साथ इसको मैच कराना है, ठीक। तो यहाँ पे जो फोर पॉइंट दिए गए हैं इन फोर पॉइंट को थोड़ा सा अलग कर दे रहे हैं ताकि आपको ज़्यादा समझ में आए। तो याद रखिएगा ये कह रहा है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित है, तो कौन सा सुमेलित है, इसका मतलब तीन गलत हैं। तो जो सही हमारा है वो है ऑप्शन नंबर हमारा बी, एग्रोमो जो आया था, एग्रोनोमाई जो था ना जिले का प्रमुख अधिकारी था, और ये हमारा सही है। बाकी ये सभी गलत क्या है, एक दूसरे से मैच नहीं कर रहे हैं, ये सब गलत है। बस आपको याद रखना है एग्रोनोमाई जो था ये जिले का प्रमुख अधिकारी बोला जाता था, ये आपको याद रखना है, ठीक। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मौर्य काल में कह रहे हैं गूढ़ पुरुष शब्द का तात्पर्य क्या था। तो मौर्य काल में गूढ़ पुरुष जो बोल, ये देखिए गूढ़ पुरुष ये शब्द जो है ये इसका क्या मतलब होता था, गूढ़ पुरुष का क्या मतलब होता था। याद रखिएगा मौर्य काल में गूढ़ पुरुष जो शब्द का प्रयोग किया जाता था ये आपका किया जाता था गुप्तचर के रूप में, और गुप्तचर के लिए किया जाता था, गुप्तचर आया है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखना है कि मौर्य काल में गूढ़ पुरुष जो बोला जाता था तो जासूसों के लिए प्रयोग किया जाता था, जासूसों को बोला जाता था गूढ़ पुरुष, जिसे हम गुप्तचर के नाम से आज जानते हैं। ठीक, फिर आ जाएंगे देखिए हमारा अगला नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि उन्नीस नंबर, चंद्रगुप्त मौर्य की राज्य व्यवस्था, राजस्व व्यवस्था किस प्रकार की थी? राजस्व व्यवस्था मतलब कर उसील जो करते थे उनकी व्यवस्था किस प्रकार की थी? तो याद रखिएगा चंद्रगुप्त जो चंद्रगुप्त मौर्य जो थे उनकी राजस्व व्यवस्था जो थी वो विस्तृत एवं केंद्रीकृत थी। विस्तृत एवं केंद्रीकृत ऑप्शन नंबर डी में है, तो डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखना है कि चंद्रगुप्त मौर्य की राजस्व व्यवस्था जो थी वो विस्तृत भी थी और केंद्रीकृत भी थी, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेंटी नंबर, बीस नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि अशोक की धम्म नीति के बारे में क्या सत असत्य है। जो अशोक की जो धम्म नीति थी उसके बारे में इनमें फोर पॉइंट में से कौन सी बात गलत बोली गई? कोई तीन सही है, एक कोई गलत है, वो गलत ऑप्शन को हमें सही करना है, देखना है कौन सा है इसमें गलत। पहला ऑप्शन देखिए क्या कह रहा है कि धम्म जो था, अशोक का जो धम्म था, इसकी सहायता से अशोक ने साम्राज्य को खंड बनाने, अखंड बनाने का प्रयास किया, तो ये बिल्कुल सही है। इसके माध्यम से अशोक ने अपने राज साम्राज्य को अखंड बनाने के, मजबूत बनाने का प्रयास किया था, ये बिल्कुल सही है। फिर क्या धम्म के सिद्धांत कठिन थे, ये बिल्कुल गलत है। धम्म के सिद्धांत जो थे वो कठिन नहीं थे बल्कि आसान थे, तो यही इसमें करेक्शन है। और देख ले रहे हैं अशोक के अनुसार धम्म के माध्यम से लोगों का जीवन हमेशा अच्छा बनेगा, ये भी बिल्कुल सही है, अशोक का यही मानना था। और कह रहा है उपरोक्त में से कोई नहीं, तो उपरोक्त में से कोई नहीं है तो वैसे ही गलत हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन है, हमारे पास ऑप्शन कौन सा है, जिसे यहाँ कह रहा है कि कौन सा ऑप्शन इसमें गलत दिया गया है, तो गलत जो हमारा ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, जो क्या है धम्म के सिद्धांत कठिन थे, तो कठिन नहीं थे बल्कि आसान थे, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो बी होगा, बी नंबर यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। और याद रखना अगर यही क्वेश्चन आया होता कि अशोक की धम्म की नीति में क्या बात सत्य थी, तो सत्य में ये दो पॉइंट आ जाएंगे। पहला ए आ जाएगा कि इसकी सहायता से अशोक ने साम्राज्य को अखंड बनाने का प्रयास किया था, और दूसरा क्या आ जाएगा यहाँ पे, अशोक के अनुसार धम्म के माध्यम से लोगों का जीवन हमेशा अच्छा बनेगा, ये अशोक का मानना था। ठीक, फिर आ जाएंगे देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या रहा है कि राष्ट्रीय एकता को बनाए रखने के लिए अशोक ने किस प्रकार के प्रयास किए। तो राष्ट्रीय जो एकता बनाए रखने के लिए अशोक ने किस प्रकार के प्रयास किए थे, तो याद रखिएगा राष्ट्रीय एकता को बनाए रखने के अशोक ने जो प्रयास किए, पहला तो उन्होंने किया था राजनीति, राजनीतिक एकीकरण का प्रयास किया था, दूसरा धर धार्मिक सहिष्णुता का भी उन्होंने प्रयास किया था, तीसरा भाषा एवं लिपि का भी उन्होंने प्रयोग किया था। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो डी होगा, यहाँ पे डी नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अशोक ने राष्ट्रीय एकता को बनाए रखने के लिए जो प्रयास किए थे वो क्या थे, राजनैतिक एकीकरण का प्रयास भी उन्होंने किया था, धार्मिक सहिष्णुता का भी उन्होंने काम किया था और भाषा एवं लिपि का भी प्रयोग किया था। इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा 22 नंबर क्वेश्चन क्या रखी, अशोक ने धम्म के प्रचार के लिए किसकी नियुक्ति की थी। तो याद रखिएगा अशोक ने धम्म के प्रचार के लिए जो नियुक्ति की थी वो किया था धम्म महापात्र का, और धम्म महापात्र देखिए आया है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अशोक ने धम्म के प्रचार के लिए धम्म महापात्र की नियुक्ति की थी। फिर देखिए आ जाएंगे 23 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सर्वप्रथम ब्राह्मी तथा खरोष्ठी लिपि का अर्थ निम्न में से किसके द्वारा निकाला गया था। मतलब जो ब्राह्मी लिपि है और जो खरोष्ठी लिपि है, इसका अर्थ सबसे पहले किसने निकाला था, किन्होंने इसका मतलब समझा था, हमें ये बताना है। तो याद रखिए सर्वप्रथम जिन्होंने ब्राह्मी लिपि तथा खरोष्ठी जो लिपि थी इसका अर्थ जो सबसे पहले प्रस्तुत किया था या समझा था वो थे जेम्स प्रिसेप। और जेम्स प्रिसेप देखिए यहाँ ऑप्शन नंबर बी में, तुम्हारा बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सर्वप्रथम ब्राह्मी तथा खरोष्ठी लिपि का अर्थ जो सबसे पहले निकाला गया था किसके द्वारा निकाला गया था, जेम्स प्रीसेप के द्वारा। फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन कह रहा है हमारा क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि निम्न में से कौन एक सुमेलित नहीं है, मतलब कोई एक जो है होगा क्या होगा इसमें से गलत है, बाकी तीन ऑप्शन हमारे क्या हैं सही हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि देखिए सात सौ बीस ईस्वी, सात सौ बारह ईस्वी में अरबों की सिंध पर विजय हुई थी, ये बिल्कुल सही है हमारा ऑप्शन। फिर कह रहा है कि देखिए तीन सौ बीस ईस्वी में गुप्त शासन का आरंभ हुआ था, ये भी हमारा ऑप्शन क्या है, ये भी बिल्कुल सही लग रहा है। फिर देखिए अगला हमारा ऑप्शन क्या कह रहा है, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में चंद्रगुप्त मौर्य का राजरोहण हुआ था, ये हमारा ऑप्शन क्या है गलत है। आप यहाँ पे जाके सर्च भी कर सकते हैं चंद्रगुप्त मौर्य का राजरोहण कब हुआ था, आपको मिलेगा, दूसरी डेट मिलेगी बट ये नहीं मिलेगा, ठीक। फिर देखिए आ गया यहाँ पे अठारह सौ अड़तीस को जेम्स पिपेंस द्वारा अशोक के अभिलेखों का अर्थ निकाला गया था, ये भी हमारा ऑप्शन क्या है सही है। तो यहाँ पूछ रहा था कौन सुमेलित नहीं है, तो सुमेलित जो नहीं है वो है ऑप्शन नंबर सी है, चंद्रगुप्त मौर्य का राजरोहण सत्रह सौ चौरासी में नहीं हुआ था, इसलिए हमारा यहाँ ऑप्शन नंबर जो सी होगा हम सी नंबर को यहाँ पे क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पच्चीस नंबर, समुद्रगुप्त की प्रशंसा में किसने प्रयाग प्रशस्ति का निर्माण किया। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो समुद्रगुप्त थे, समुद्रगुप्त की प्रशंसा में किसने प्रयाग प्रशस्ति का निर्माण किया था। तो याद रखिएगा समुद्रगुप्त की प्रशंसा में जिसने प्रयाग प्रशस्ति का निर्माण किया था वो थे हरिसेन। वो हरिसेन थे। समुद्रगुप्त की प्रशंसा में हरिसेन जो थे इन्होंने प्रयाग प्रशस्ति का निर्माण किया था। हरिसेन है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे 26 नंबर हमारा क्वेश्चन क्वेश्चन कह रहा है कि व्यापारियों और शिल्पकारों के संघों को क्या कहा जाता था। तो याद रखिएगा व्यापारियों और शिल्प जो शिल्पकार जो थे उनके संघ को जो बोला जाता था वो कहा जाता था श्रेणी। और श्रेणी देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि व्यापारियों और शिल्पकारों के संघों को श्रेणी कहा जाता था, ये याद रखना है आपको। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा 27 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अशोक के अभिलेख किन भाषाओं में लिखे गए हैं। तो याद रखिएगा अशोक के जो अभिलेख हैं वो पाली, संस्कृत और ग्रीक भाषा में लिखे गए हैं। तो पाली, संस्कृत और ग्रीक की बात देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे पाली नहीं रहेगा, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक है, इसको थोड़ा करेक्ट कर लेंगे। याद रखिएगा अशोक के अभिलेख जो थे वो प्रकृति भाषा और अरमाइक और ग्रीक में लिखे गए थे, ये हमारा सही आंसर होगा, ठीक। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी को यहाँ पे राइट आंसर हम मान लेंगे।
तो आपको याद रखना है कि अशोक के अभिलेख जो थे वो प्राकृतिक, अरमाइक और ग्रीक भाषा में लिखे गए थे। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आ, हाँ, अगला देखिए कह रहा है संगम ग्रंथ क्या है। तो जो संगम ग्रंथ है ये क्या है, तो याद रखिए संगम ग्रंथ जो है ये तेलुगु भाषा के ग्रंथ है। तेलुगु भाषा के जो, जो ग्रंथ हैं उसे हम संगम ग्रंथ के नाम से जाने जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एपिग्राफिक इंडिया, एपिग्राफिक इंडिया का प्रथम अंक किस वर्ष प्रकाशित हुआ था। तो याद रखिएगा एपिग्राफिक इंडिया जो था इसका जो प्रथम अंक जो प्रकाशित हुआ था ये हुआ था आपका 1888 को, 1888 ईस्वी दिखे है ऑप्शन नंबर डी में, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि एपिग्राफिक इंडिया का प्रथम अंक जो प्रकाशित हुआ था वो 1888 को प्रकाशित हुआ था। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है कि अभिलेखों के अध्ययन में कौन-कौन सी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो याद रखिएगा अभिलेखों के अध्ययन में जो सबसे बड़ी समस्याएं जो उत्पन्न होती हैं वो होती हैं, पहला ऑप्शन हमारा है इनके हल्के रंग में उत्कीर्ण होने के कारण इन्हें पढ़ना कठिन होता है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है कि इनके वास्तविक अर्थ को जान पाना संभव नहीं था, ये भी बिल्कुल सही है। और कह रहे हैं इससे जन सामान्य के बारे में कोई जानकारी प्राप्त नहीं होती थी, ये भी सही है। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो डी होगा, डी हमारा यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अभिलेखों के अध्ययन में कौन कौन सी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो अभिलेखों, अगर कोई कहीं पे अभिलेख मिलता है उसमें सबसे ज़्यादा समस्याएं होती हैं, क्या होती हैं, पहले तो जो अभिलेख होते हैं ना उनमें इतने हल्के रंग में अक्षर उत्कीर्ण होते हैं, जो भी चित्र बने होते थे हल्के में बने होते हैं, उन्हें पढ़ना बड़ा मुश्किल होता है। और दूसरा क्या है कि जो भी उसमें अक्षर बने होते हैं, चित्र बने होते हैं, उसके वास्तविक अर्थ को जान पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि किस पर्पज से इन्होंने ये किया होगा, क्योंकि कोई वहाँ पे तो था नहीं। और फिर क्या होता है, उस जो भी उत्कीर्ण किए गए जो शब्द हैं या जो चित्र हैं उनसे जन सामान्य वहाँ के जो लोग हैं ना उनके बारे में भी बहुत ज़्यादा कोई जानकारी नहीं मिलती है। तो इसलिए ये जो अभिलेख होते हैं उनके अध्ययन में ढेर सारी समस्याएं आती हैं। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो डी होगा, डी नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो मैं भी आपको यहाँ सारी चीज़ें समझ में आ गई, क्योंकि सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, आप कमेंट जरूर करें कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं या नहीं। तो चलिए आज कितने रखते हैं। Thank you very much for watching this video. Thank you.